रेडियो मिर्ची प्रिसेंस एक पुरानी कहानी सबस्यों एकारपने डेड़े सकी पुराप campus मुछाने लिए ओिरे रेड़े pensarom करिंस काा रेकर याय कि भी जिए झाल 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 देखी चंद कोचवानों ने इधर उधर से कर्ज लेकर नए तांगे बनवाए तांगों को पीतल के साजो सामान से सजाया फिर भी अब्बू के तांगे सी शान पैदा ना हो सकी हो ना ही उन्हें वो ग्रहक नसीब हो सके जो अब्बू और उसके तांगे घोडे के शैदाई थे एक दिन दोपहर को अब्बू दरख्त की च्छाओं में तांगे पर बैठा उंग रहा था कि एक आवाज उसके कानों में भिन भिनाई उसने आखे खोल कर देखा एक औरत तांगे के पास खड़ी थी उसने आउरत को बड़ी मुश्किल नजर से देखा मगर आउरत की तीखी जवानी एकदम उसके दिल में गुद गई वो आउरत नहीं जवान लड़की थी 16-17 बरस की दुबली पतली लेकिन मस्बूत रंग साबला मगर चमखीला कानों में चांदी की छोटी-छोटी बालिया सिधी मांग और सुत्वा नाख नाख के नथनों पर एक छोटा से चमखीला तिल लंबा खुर्ता और नीला लाचा सिर पर चदरिया लड़की ने कुवारी आवाज में पूछा वीरा टेशन का ग्या लोगे कुछ नहीं लड़की के चेहरे का रंग एकदम सफेद पड़ गया क्या लोगे टेशन का तुझसे क्या लेना पाग परिये चला बैठ तांगे में कैसी बाते करते हो तुम चला अब बैठ विजा जो तु देना चाहे दे देना चल जल्दी ले चल टेशन उसने पीछे मुड़ कर देखा बड़ी जल्दी है तुझे सोनी है हाई हाई तु तो लड़की कुछ और कहते कहते रुख गई तांगा चल पड़ा और चलता रहा कई सडकें घोडे की सुमू के निचे से निकल गए उसके होटों पर शरारत भरी मुस्कुराहट नाच रही थी लड़की सहमी वी बैठी थी जब बहुत देर हो गई तो लड़की ने डरी वी आवाज में पूछा टेशन नहीं आया भी आ जाएगा तेरा मेरा टेशन एक है क्या मतलब? उसने पलेट कर लड़की के तरफ देखा और कहा ओ लड़ी है क्या तो इतना भी नहीं समझती कि तेरा मेरा टेशन एक है उसी वक्त एक हो गया था जब अब्बू ने तेरी तरफ देखा था तेरी जान की कसम तेरा ये गुलाम जूट नी बोलता लड़की ने सिर पर पल्लू ठीक किया उसकी आखे साफ पता रही थी कि वो अब्बू की बात का मतलब समझ चुकी है उसकी चेहरे से ये भी पता चलता था कि उसने अब्बू की बात का बुरा नहीं माना है वो कश्म कश्म थी दूनों का टेशन एक हो या ना हो अब्बू बांका सजीला तो है क्या वो अपनी बात का पक्का भी है क्या वो अपना टेशन छोड़ दे क्या सोच रही है पागबरिये अब्बू की आवाज ने उसको चौका दिया घुड़ा मस्थ खरामी से दुलकी चाल चल रहा था ठंडी ठंडी हवा थी सड़क के दोनों ओर उगेवे दरख भाग रहे थे और उनकी टेहन चूम रही थी घुंगरू की एक आहंग चंचनाहट के सिवा और कोई आवाज नहीं थी वो गर्दन मोड़े लड़की के सावले हुसन को निगाहों से चूम रहा था कुछ तेर के बाद उसने घुड़ी की बागे जंगले की सलाख के साथ बांदी और उचक कर पिछली सीथ पर लड़की के साथ आ बैठा लड़की खामोश रही उसने लड़की के दोनों हाथ पकड़ लिए दे दे अपनी बागे मेरे हाथों में छोड़ भी दे मेरे हाथ लेकिन दूसरे ही लमहे वो अब्बू के बाजूओं में थी और उसका दिल जूर जूर से फड़ पड़ा रहा था अब्बू ने हॉले से प्यार भरे लहजे में कहा ये तांगा घोड़ा मुझे अपनी जान से ज़्याद आजीज है कसम ग्यारवें पीर की मैं तांगा घोड़ा बेच दूँगा और तिरे लिए सोनने के कड़े बनवाऊंगा खुद भटे पुराने कपड़े पहनूँगा लेकिन तुझे रानी बना कर रखूँगा कसम खुदा की जिन्दगी में ये मेरा पहला प्यार है तू मेरी ना बनी तो मैं तेरे सामने अपना गला काट लूँगा उसने लड़की को अपनी बाजूँओं के हलके से अलग किया जानी क्या हो गया मुझे चल तुझे टेशन छोड़ा हूँ नई अब तु मुझे हाथ लगा चुका है मुझे माफ कर दे मुझसे गल्ती हो गई निवा लेगा इस गल्ती को लड़की के लहजे में चैलेंज था जैसे किसी ने अब्बू से कहा हो ले जाओगे अपना तांगा उस तांगे से आगे निकाल कर उसका जुका हुआ सिर उठा उसकी आखी चमक उठी बाग पर ये अब्बू अपनी जान दे देगा तो ये ले मिरा हाथ कसम अपनी जवानी की अब्बू तेरा गुलाम रहेगा दूसरे रोज अब्बू और उस लड़की का निकाह हो गया नाम लड़की का इनायत यानि नीती था और वो जिला गुजरात की मोचन थी वो अपने रिष्टदारों के साथ हाई थी उसके रिष्टदार स्टेशन पर उसका इंतजार करते ही रह गए और वो महबत की सारी मनजिले तै कर गई अब्बू और नीती दोनों बहुत खुश थे ना नीती ने चाहा ना अब्बू ने तांगा घोड़ा बेचा ना नीती के लिए सोने के कड़े बने लेकिन अब्बू ने अपनी जमा पुंजी से नीती को सोने की बालियां खरीद दी और कई रेश्मी जोड़े बनवा दिये नीती के लिए ये कम न था लश लश करते हुए रेश्मी लाचे में जब वो अब्बू के सामने आती तो अब्बू का दिल नाचने लगता कसम पंजतन पाक की दुनिया में तुझ सा सुन्दर और कोई नी है नीती तु मेरे दिल की रानी है दोनों जवाने की मस्तियों में डूबे हुए थे दोनों को गाते, हसते, सैरे करते और एक दूसरे की बलाएं लेते हुए एक महीना ही गुजर पाया था कि एकदम से एक रोज पुलिस ने अब्बू को गिरफतार कर लिया और चालो है नीती भी पकड़ी गई अब्बू पर अगवा का मुकदमा चला कि नीती बालिख नहीं थी नीती के अदालत में मौजूद रहने के बावजूद अब्बू को दो बरस की सजा हो ही गई जब नीती ने अदालत का हुक्म सुना तो वो अब्बू के साथ लिपड गई नहीं आ ले जाओ उसने रोते हुए सिर्फ इतना कहा नीती के माबाप ने बहुत जोर लगाया मगर वो उनके साथ न गई ठक हार कर उन्होंने नीती को उसके हाल पर छोड़ दिया नीती अकेली अब्बू के घर में रहने लगी हर शाम दीना उसे पांच रुपए दे जाता जो उसकी जरूरतों के लिए काफी थे इसके लावा कुछ थोड़े से रुपए उसने जमा भी कर रखे थे हफते में एक बार अब्बू से उसकी मुलाकाद जेल में होती ये मुलाकाद बहुत ही छोटी होती उसके पास जितनी जमा पूंजी थी वो उसने अब्बू को जेल में सुक सुविधा के चीज़ें पहुचाने में खर्च कर दी एक मुलाकाद में अब्बू ने उसके नंगे कानों की तरफ देखा और पूछा तेरी बालियां कहां गहीं नीती गुम हो गहीं कहीं तु मेरा इतना ख्याल ना रखा कर मैं जैसा भी हूँ ठीक हूँ उसने कुछ न कहा और मुस्कुराती हुई चली आई कि मुलाकाद का वक्त पूरा हो चुका था घर पहुँचकर वो बहुत रोई घंटों आंसु बहाती रही उस मुलाकाद में उसने बड़े जब्द से काम लिया उसने महसूस किया कि अब्बू के सहत बुरी तरह गिर चुकी है वो तगड़ा अब्बू घुल घुल कर आधा रह गया वो उसे पहचान न सकी उसने सोचा अब्बू को मेरा घंखा रहा है जुदाई ने अब्बू की ये हालत कर दी है घंजुदाई जेल जेल का घटिया खाना जेल की कड़ी मशक्कत इतना कुछ तो उसको मालूम था ये मालूम नहीं था कि टीबी का मर्ज अब्बू को विर्से में मिला है अब्बू का बाप अब्बू से कहीं ज्यादा तगड़ा था लेकिन टीबी ने उसे चंद हफतों में कबर के अंदर पहुँचा दिया था अब्बू का बड़ा भाई में आखरी सांसे ले रहा था उसने अफसोस भरे लेज़े में नीती से कहा मुझे मालूम होता कि मैं इतने जल्दी मर जाओंगा तो कसम खुदा की तुझे कभी अपनी बीवी ना बनाता मैंने तेरे साथ जल्म किया है मुझे माफ कर दे देख मेरी एक ही निशानी है मेरा तांगा घोड़ा उसका ख्याल रखना और चन्नी बेटे के सिर पे हाथ फेर के कहना कि अब बूल प्यार भेजाए अब बूल मर गया नीती का सब कुछ मर गया इतनी जल्दी सब कुछ मर गया नीती होसले वाली ओरत थी उसने सद्मा बरदाश्ट कर ही लिया वो तमाम दिन घर में तनहा पड़ी रहती शाम को दीना आता, पांच रुपए उसके हवाले करता उसे दम दिलासा देता और कहता भावी, अल्ला में आके आगे किसी की पेश नहीं शलती अब वो मेरा दोस्त ही नहीं, भाई भी था मुझसे जो हो सकेगा, खुदा के हुक्म से जरूर करूंगा जब नीती की इद्दत के दिन पूरे हो गए तो एक दिन दीने ने साफ साफ लवजों में नीती से कहा कि वो उससे शादी कर ले नीती के जी में आई कि वो दीने को धक्के मार कर बहार निकाल दे मगर उसने सिर्फ इतना कहा भाई, मुझे शादी नहीं करनी उसी दिन से दीने के रवईये में फरका गया पहले वो हर रोज शाम को पांच रुपए दे चाता था हब वो कभी चार रुपए देने लगा कभी तीन और कभी दो ही तीन-तीन दिन गायब रहने लगा बहाना ये कि बीमार था इसलिए तांगा जोत न सका तांगे का कोई कल पुर्जा खराब हो गया था मरमत के चक्कर में सारा दिन बरबाद हो गया जब पानी सर से निकल गया तो नीती ने दीने से कहा भाई दीने अब तुम तकलीफ न करो तांगा घोडा मेरे हवाले कर दो बड़ी मुश्किलों से नीती ने उससे तांगा ले ही लिया कई दिन तक सोचते रहने के बाद नीती ने तांगा घोडा अब्बू के एक और गहरे दोस्त मांजे के सिपोर्द कर दिया चन्द दिनों के बाद मांजे ने भी शादी की दरखास्त की नीती ने इंकार किया तो मांचे की आँखें भी बदल गए ठक हार कर नीती ने तांगा घोड़ा एक अंजाने कोचवान के हवाले कर दिया एक शाम वो अंजाना कोचवान पैसे देने आया तो नशे में धुत था उसने डेवडी में कदम रखते ही नीती पर हाट डालने की कोशिश की नीती ने उसको खरी-खरी सुनाई और घर से बाहर निकाल दिया नीती अजीब उलजन में गिरफतार थी आठ दस रोज से तांगा घोड़ा बेकार तबेले में पड़ा हुआ था घास दाने का खर्च एक तरफ तो तबेले का किराया दूसरी तरफ कोचवान थे कि कोई शादी की दर्खास करता था कोई उसकी इजज़त पर हाट डालने की कोशिश करता था और कोई पैसे मार लेता था नीती सोच सोच कर पागल हो गई एक दिन बैठे बैठे उसे खयाल आया क्यों ना तांगा में आप ही जो तूँ आप ही चलाओ जब वो अब्बू के साथ घुमने के लिए निकला करती थी तो तांगा वो खुद ही चलाया करती थी शेहर के रास्तों से भी वो वाकिफ थी उसने सोचा लोग क्या कहेंगे फिर खुद ही उसने अपने सवाल का जवाब दिया क्या ओड़ते मेहनत मजदूरी नहीं करती दफ्तरों में जाने वाली ओड़ते कोईले चुनने वालियां घरों में बैटकर भी तो हजारों ओड़ते काम करती है हरजी क्या है फिर पेट तू किसी हीले से पालना ही है ना। उसने कुछ दिन सोच विचार किया और आखर में फैसला कर लिया कि तांगा वो खुद चलाएगी। उसको खुद पर पूरा भरुसा था। एक दिन अल्ला का नाम लेकर वो तबेले पहुँच गई। उसने पीतल का साजो सामान चमकाया, घोडे को नहलाया, धुलाया और खुद प्यार किया। तांगा जोतने लगी तो सारे कोचवान हक्का बक्का रह गए। अभी सारे कोचवान हैरत जदा ही थे, कि वो अब उसे दिल ही दिल में प्यार की बाते करती हुई, तबेले से बाहर निकल गई। उसके हाथ रवा थे, जैसे वो तांगा चलाने के फन पर हावी हो। शहर में एक तहल का बर्पा हो गया। ये एक खुबसूरत औरत तंगा चला रही है। हर जगा इसी बात की चर्चा थी। लोग सुनते थे और उस वक्त का इंतजार करते थे जब नीती और उसका तंगा उनकी सड़क पर से गुजरेगा। शुरू शुरू में तो सवारियां नीती के तंगे में बैठने से जज़गी। मगर चंद ही दिनों में उनकी जज़ग दूर हो गई। अब एक मिनट के लिए भी नीती का तंगा खाली नहीं रहता। इधर एक सवारी उतरती उधर दूसरी सवारी बैठ जाती। कभी कभी तो सवारियां आपस में लड़ने जगरने भी लग जाती। कि किस सवारी ने पहले नीती को बुलाय था। नीती को खूब आमदनी हो रही थी। उसने महसूस किया कि तंगा दिन भर चलता रहता है। ना उसको और ना अब्बू के चन्नी को सुस्ताने का कोई वक्त मिलता है। उसने सोच समझ कर तंगा जोतने का वक्त पैकर लिया। वो सुबह साथ बजे से बारा बजे तक और दो पहर दो बजे से शाम छे बजे तक तंगा जोतने लगी। अब आराम भी मिलने लगा, आमदन तो थी ही। वो जानती थी कि ज़्यादा तर लोग सिर्फ उसके पास बैठने के लिए उसके तंगे में बैठते हैं। वो बे मतलब बे मकसद उसे तंगा इधर उधर घुमाने फिराने को कहते हैं। तांगे में बैटकर आपस में गंदे-गंदे मजाग करते हैं। उसको सुनाने के लिए अजीव-जीव बाते करते हैं। रात का कितना लेगी? वो अक्सर मैसूस करती हैं। कि वो तो खुद को नहीं बेचती। लेकिन लोग चुपके चुपके उससे खरीर लेते हैं वो ये भी जानती थी कि शहर के सारे कोचवान उसको बुरा समझते हैं इन तमाम एहससात के बावजूद वो आतुर नहीं थी उसमें एक खास सुकून पैदा हो गया था एक दिन शहर की कमिटी ने उसको बुलाया और कहा एह तुम तांगा नहीं चला सकती जिनाब मैं तांगा क्यों नहीं चला सकती लाइसेंस के बगेर तुम तांगा नहीं चला सकती अगर तुमने लाइसेंस के बगेर तांगा चलाया तो तुम्हारा तांगा और गोडा जब्त कर कर दो कर दो तुम्हार तो कर दो सकता तो कर दो सकता कर दो rightly जलकर राख हो गई उसने हॉले से अच्छा जी कहा और चली गई उसने ओने पौने दामों तांगा घोडा बेचा और सीधी अब्बू की कबर पर गई एक लहजे के लिए वो खामोश खड़ी रही उसकी आँखें बिलकुल खुश्क थी जैसे बारिश के बाद चलचलाती धूपने सारी नमी चूसली हो फिर अपने बिचे में होट के साथ अब्बू की कबर की तरफ मूडी और कहा अब्बू आज तेरी नीती कमेटी के दफ़तर में मर गई तूसरे दिन उसने शहर की कमेटी के दफ़तर में अरजी दी और उसको अपना जिस्म बेचने का लाइसेंस मिल के हो कि सीऑसरे लाइसेंस आजज सकतह तरे विक एाव स bon दोदे में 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 का सकता Remoj